साथियों को मेरा नमस्कार आज मैं आपको बताने जारी हूँ reach word को, switch word को आप कितनी situations में use कर लेते हैं बहुत सारे लोग reach switch word से परिचित हैं केवल इतना परिचित उनके पास है कि कुछ अगर आपका खो जाता है तो आपका switch word है reach, मगर reach इससे भी और जादा है तो आज मैं आपको बताने जारी हूँ कुछ ऐसी situation जिसमें कि आप reach switch word का इस्तेमाल करेंगे तो पहली और सबसे best situation जो reach switch word को इस्तेमाल करने की है वो ये कि कोई भी आपका item खो गया हो आपकी कोई चीज, वस्तु कुछ भी अगर खो गया है तो खोई हुई चीज को ढूनना है अगर, पाना है अगर, तो आपका switch word होगा reach कैसे आप इसको अस्तेमाल करेंगे थोड़ा सा बताऊंगी, क्योंकि बहुत सारे वीडियोज में नए लोग हमेशा जुडते है जब भी हम किसी switch word को इस्तेमाल करते हैं तो पहले अपना intention मन में डालिए कि मेरी ये चीज हो गई है मेरी gold की ring हो गई है मैं उसे ढूनने के लिए इस switch word का इस्तेमाल कर रही हूँ मन में बोलिए उसके बाद इस switch word को बोलना शुरू कर दीजे जितना ज़्यादा बोल पाएं उतना बहतर रहता है counting भी ज़रूरी नहीं है मन में जितना ज़्यादा आप बोलते रहेंगे आप देखेंगे आपको जल्दी result आएगा तो ऐसे इस्तेमाल करना है switch word reach को पहली situation मैंने बता दी कोई भी चीज आपकी खो गई हो यानि कि lost और misplaced objects में आपको use करना है reach switch word दूसरी कौन सी situation में आप use कर सकते हैं जबकि कुछ नया idea लाना हो मतलब कुछ नया काम करना है लेकिन idea कुछ दिमाग में नहीं आ रहा किसी shop का नाम रखना है समझ में नहीं आ रहा बच्चे का नाम रखना है कोई नया idea ही नहीं आ रहा क्या नाम रखें क्या कोई नया restaurant खोलना है कुछ नया idea कुछ नई theme कैसे खोलें क्या करें कुछ नया creative idea अगर दिमाग में चाहिए तब भी आपका switch word होगा reach यानि कि नए idea के आने के लिए भी आप switch word reach को स्तेमाल कर सकते हैं तीसरी चीज़ अगर कुछ नया discover करना चाहते हैं कोई नई खोज करना चाहते हैं संसार में अगर विक्ती ने सोचा ना होता तो इतनी सारी खोज भी ना होई होती तो अगर कुछ नया करना चाहते हैं कुछ नई discovery करना चाहते हैं तब भी आपका switch word होता है reach मन में ये सोचिए कि मैं कुछ नया discover कर पाऊं जिस भी field में आप काम कर रहे हैं और कुछ नया करना चाहते हैं तो नई discovery के लिए मैं इस word को chant कर रहा हूं मुझे लगातार कुछ नए ideas आएं ऐसा हो कि मैं कुछ नया discover कर पाऊ तो इसमें भी आप इस्तिमाल कर सकते है reach switch word को बड़ा ही powerful switch word है केवल आपकी intention क्या है उस पे result depend करता है कि आपने किस intention से इसको इस्तिमाल किया है तो ये हो गया reach word का एक और use इसके अलावा memory कुछ recall करना हो यानि कुछ चीज भूल गए दिमाग से उतर गई गए अभी तक याद थी लेकिन आप एकाइध्यानी नहीं आ रहा कि क्या था क्या था क्या था कहां रखा कहां रखा यादी नहीं आ रहा तो कुछ recall करना हो कुछ पुरानी चीज याद करनी हो कि क्या हुआ था उस समय कुछ याद नहीं आ रहा कहां वो चीज रखी थी कुछ याद नहीं आ रही तो recall करने के लिए भी आप chant कर सकते हैं switch word reach को इतना प्यारा switch word है कि तुरंत आपको इंस्टेंट आदा से एक घंटे में ही कभी-कभी तो result दे देता है पूरे विश्वास और श्रधा के साथ switch word को इस्तेमाल करिए ईश्वर चाहेंगे तो आपको result जरूर मिलेगा मैं शाले नहीं वर्मा अगले वीडियो में फिर से मिलूँ नमस्ते